हेलो, मैं हूं डॉक्टर Abhishek आनंद और हम लोगों ने मैथमेटिकल मेथड्स में अभी Quadratic Function देखा है जो पिछले लेक्चर में, और इस लेक्चर में हम लोग ग्राफ्स और इसके कुछ सवालों को देखेंगे और सॉल्व करेंगे। उससे पहले हम लोगों को ग्राफ्स के कुछ कंसेप्ट्स को जानना ज़रूरी है जिससे कि हम लोगों को समझने में आसानी हो। जैसा कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में देखा है कि Quadratic Function का जो शेप होता है वो पाराबोला होता है और उसका जो हाईएस्ट डिग्री होगा Quadratic Function का वो टू के बराबर होता है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इसके ग्राफ को देखकर कि ग्राफ में क्या-क्या कंसेप्ट हैं जो कि हम लोगों को जानना ज़रूरी है इसके आगे के सवालों को सॉल्व करने के लिए और उसके ग्राफ्स को बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग ग्राफ्स को प्लॉट करेंगे। तो ये हमारा ग्राफ है और हम लोग कुछ पॉइंट्स को भी ले लेते हैं। तो हम लोग पहला पॉइंट लेते हैं माइनस टू और फाइव को। तो माइनस टू और फाइव जो हम लोग प्लॉट करेंगे अगर इस ग्राफ में, तो हम लोग देख सकते हैं कि ये प्लॉट होगा इस जगह पर माइनस टू फाइव की जगह पर। वहीं जब अगर हम लोग दूसरा पॉइंट लेते हैं कोई, तो हम लोग लेते हैं माइनस वन और ज़ीरो, तो ये हमारा पॉइंट वन पर प्लॉट हो जाएगा। और फिर अगर हम लोग नेक्स्ट पॉइंट लें माइनस ये सॉरी वन और माइनस फोर, तो हमारा नीचे की तरफ फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा। हम लोग नेक्स्ट पॉइंट अगर और ले लेते हैं ज़ीरो और थ्री, जो कि हम लोग एक्स एक्सिस पर देख सकते हैं पॉइंट थ्री पर हम लोग को ये पॉइंट मिलता है। और फिफ्थ पॉइंट हम लोग ले लेते हैं फोर और फाइव का। तो ये सारे पॉइंट्स हम लोग को मिलते हैं। और अगर हम लोग इन सारे पॉइंट्स को अगर किसी रेखा से, किसी एक लाइन से जोड़ें तो हम लोगों को इस प्रकार का मिल जाता है। तो हम लोग देख सकते हैं कि थ्री पर हमारा ज़ीरो और थ्री है और फिर हमारा ऊपर में फोर और फाइव का पॉइंट आ जाता है। तो अब इस सब में से कुछ एक कंसेप्ट निकल कर आता है। अब जैसे पाराबोला, पाराबोला की हम लोग जब बात करते हैं तो पाराबोला किसको कहते हैं? पाराबोला हम लोगों ने देखा है कि पाराबोला क्या होता है।
पैराबोला होगा कोई भी यू शेप्ड, मतलब यू आकार का जो कर्व होता है वो पैराबोला उसको कहते हैं। और क्या है कि इसमें इक्वल डिस्टेंस इसके सिमेट्री से होता है। अब सिमेट्री किसको कहते हैं वो हम लोग समझ लेते हैं। तो अगर मान लेते हैं इसका जो मेन पॉइंट है ये बीच वाला पॉइंट, ठीक है, ओके, तो इससे हम लोग एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ठीक है, एक लाइन ये ड्रॉ करते हैं जो इसके बीच के पॉइंट से, सबसे लोएस्ट पॉइंट से गुजरता है। तो इसको हम लाइन ऑफ सिमेट्री कब कहेंगे? इसको लाइन ऑफ सिमेट्री हम तब कहेंगे, देखिए ये इसको हम लोग कहते हैं line of symmetry, line of symmetry. अब लाइन ऑफ सिमेट्री होता क्या है? लाइन ऑफ सिमेट्री होता है कि वो एक वर्टिकल लाइन होता है जो पैराबोला को इक्वल डिस्टेंस में उसको वो कट करता है, मतलब यहाँ पर से इक्वल डिस्टेंस। अब देखते हैं कि क्या इक्वल डिस्टेंस है कि नहीं। मान लीजिए इस पॉइंट से देखते हैं इधर का और इधर का डिस्टेंस कितना है। अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो वन, टू और थ्री है, ठीक है, और इधर भी देखें तो वन, टू और थ्री है, तो दोनों तरफ जो हमारा डिस्टेंस है वो सेम है हर जगह पर। अब इस पॉइंट से हम लोग देखते हैं यहाँ से यहाँ का डिफरेंस और इधर से इधर का डिफरेंस भी हम लोग देखेंगे तो सेम आएगा, ठीक है। ये देख सकते हैं हम लोग, ये जो डिफरेंस है यहाँ का इतना डिफरेंस और ये डिफरेंस ये सेम है, फिर यहाँ से यहाँ तक का डिफरेंस सेम है। उसी प्रकार से अगर यहाँ पर हम लोग देखें इस पॉइंट पर तो यहाँ पर भी दोनों तरफ डिस्टेंस सेम है। तो लाइन ऑफ सिमेट्री का मतलब हम लोग कह सकते हैं कि ये एक ऐसा लाइन होता है जो पैराबोला को बीच से कट करता है और दोनों तरफ इक्वल होता है। ये हो गया हमारा लाइन ऑफ सिमेट्री के बारे में। अब इसमें हम लोग को होता है कि एक्स इंटरसेप्ट और वाई इंटरसेप्ट क्या होता है। जैसे ये हमारा जो पॉइंट होगा, ये थ्री पर जो पॉइंट है या वन पर जो पॉइंट है जिसको हम लोग ब्लू से देख रहे हैं, ये दोनों हमारा क्या हो जाएगा, ये दोनों हमारा एक्स इंटरसेप्ट हो जाएगा, ठीक है। इसको हम लोग एक्स इंटरसेप्ट कहेंगे। एक्स इंटरसेप्ट इसका मतलब क्या हुआ, एक्स इंटरसेप्ट कोई ऐसा पॉइंट होता है ग्राफ पर जो एक्स एक्सिस पर होता है। उसी तरह अगर वाई इंटरसेप्ट की बात करें तो वाई इंटरसेप्ट हमारा ये वाला पॉइंट हो जाएगा जो केवल वाई पर है, ठीक है। माइनस थ्री पर एक पॉइंट आ रहा है, कट कर रहा है उसको, तो इसको हम लोग वाई इंटरसेप्ट कहेंगे, ठीक है। उम्मीद है क्लियर होगा। तो अगर हम लोग इसको लिखना चाहें कि एक्स इंटरसेप्ट क्या होता है, तो एक्स इंटरसेप्ट को हम लोग लिख सकते हैं इस तरह से, एक्स इंटरसेप्ट।
X intercept होता है हमारा वो पॉइंट होता है on the graph, point on the graph which intersects, जो इंटरसेक्ट करता है मतलब गुजरता है, इंटरसेक्ट्स एक्स एक्सिस, ठीक है। उसी तरह अगर हम लोग वाई इंटरसेप्ट की बात करें, वाई इंटरसेप्ट, तो वाई इंटरसेप्ट होता है हमारा वो पॉइंट ग्राफ पर जो कि इंटरसेक्ट करता है वाई एक्सिस के, point on the graph which intersects y axis, ठीक है, क्लियर है। उसी तरह लाइन ऑफ सिमेट्री हम लोग समझ चुके हैं। लाइन ऑफ सिमेट्री को हम लोग क्या लिख सकते हैं, लाइन ऑफ सिमेट्री, इसके बारे में हम लोग लिख सकते हैं कि ये कोई भी एक्सिस पे सम, सिमेट्री होता है जो वर्टिकल लाइन, जिससे कि इसको हम लोग लिख सकते हैं वर्टिकल लाइन। वर्टिकल लाइन मतलब जो एक सीधा लाइन हम लोग रेखा खींचते हैं, इस प्रकार का जो भी रेखा खींचते हैं वो वर्टिकल होता है, और इस तरह का जो भी हम लोग रेखा खींचते हैं वो हॉरिजॉन्टल होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये वर्टिकल लाइन होता है जिसके through, through which the parabola is symmetry. अब सिमेट्री का मतलब क्या होता है, अगर हम लोग सिमेट्री का हिंदी अगर वर्ड बोले तो इसका मतलब होता है समरूपता, ठीक है, इसको कहते हैं हम लोग समरूपता। उसी तरह अगर इंटरसेप्ट की बात करें तो इंटरसेप्ट को हम लोग बोलते हैं अवरोधन हिंदी में। अब एक कंसेप्ट और आता है जो कि यहाँ पर हम लोगों को समझना जरूरी है सॉल्व करने के लिए, क्योंकि हमेशा हम लोगों को वर्टेक्स भी निकालने आता है। अब वर्टेक्स क्या होता है, वर्टेक्स को हम लोग कहते हैं शिखर, ठीक है, कोई भी शिखर, ये नीचे का शिखर हो सकता है या ग्राफ में, या ऊपर के ग्राफ का शिखर हो सकता है। तो वर्टेक्स को हम लोग क्या कहते हैं, ये कोई भी ऐसा पॉइंट होता है जो कि मिनिमम या मैक्सिमम पॉइंट होता है ग्राफ का। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं कि point that defines the maximum और मिनिमम ऑन ग्राफ। ठीक है, किसी ग्राफ पर भी जो भी मिनिमम पॉइंट होगा या मैक्सिमम पॉइंट होगा उसको हम लोग वर्टेक्स कहते हैं या शिखर कहते हैं। तो अगर हम लोग जो ग्राफ है उसे देखें तो हमारा जो वन और माइनस फोर का पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है हमारा, ये हमारा कौन सा पॉइंट हो जाएगा, ये वर्टेक्स हो जाएगा। और ये कौन सा पॉइंट दिखा रहा है, ये हमारा मिनिमम पॉइंट को यहाँ पर दिखा रहा है। तो उम्मीद है कि इस ग्राफ से आप लोग समझ गए होंगे कि एक्स इंटरसेप्ट अगर बोला जाए निकालने के लिए तो किस तरह से निकाला जाएगा, वाई इंटरसेप्ट होगा तो उसे किस तरह से निकाला जाएगा, फिर वर्टेक्स। तो ये सारे चीज़ों को हम लोगों को जानना ज़रूरी है अगर हम लोग निकालते हैं कोई भी सॉल्व करते हैं किसी क्वेश्चन को और उसके बाद उसे अगर सॉल्व करते हैं तो। अब आइए हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स को समझते हैं और कुछ सवालों को देखते हैं कि किसे का क्या वैल्यू होगा। ठीक है, सपोज एक क्वेश्चन है हमारा कि हम लोगों को ग्राफ बनाना है। ठीक है, क्वेश्चन है plot the graph of quadratic function of quadratic function. जो हमारा Quadratic Function दिया हुआ है वो है f x is equal to two x square plus four x plus four. अब हम लोगों को, हम लोगों ने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा था कि हम लोगों का Quadratic Function का ग्राफ ऊपर की तरफ खुलेगा पैराबोला या नीचे की तरफ खुलेगा, ये हमारा इस टू पर डिपेंड करेगा कि ये पॉजिटिव है या निगेटिव है। इसको हम लोग लीडिंग कोएफिशिएंट भी कहते हैं। तो ये हमारा किसको डिनोट करता है, ए को डिनोट करता है। तो हम लोग क्या देखे थे कि अगर ए ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो अपवर्ड खुलता है, ठीक है, और अगर ए लेस देन ज़ीरो होता है तो वो डाउनवर्ड की ओर पैराबोला हमारा खुलता है। तो अगर हमारा कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट हमारा इस क्वेश्चन में दिया हुआ है a is equal to two, तो ये क्या है, ये ग्रेटर देन ज़ीरो है। तो हम लोग क्या कह सकते हैं, हम लोग ये कह सकते हैं कि ग्राफ will open upward, मतलब ये ग्राफ जो खुलेगा इसका पैराबोला ये ऊपर की तरफ खुलेगा। तो अगर हम लोग अब इसको सॉल्व करें तो सबसे पहले हम लोगों को निकालना है कि सिमेट्री एक्सिस हमारा कौन सा होगा। तो उसका हमारा फॉर्मूला होता है x is equal to minus b divided by two a. तो b हमारा क्या होगा, b हमारा यहाँ पर फोर हो जाएगा, ये b, और a हमारा क्या है, a हम लोग जान रहे हैं कि टू है हमारा, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं माइनस फोर, ठीक है, क्योंकि a हमारा कितना है, a हमारा टू है, b हमारा फोर है और c भी हमारा फोर है, ये हमारा c को डिनोट कर रहा है। तो minus four divided by two into two, तो अगर इसको आगे सॉल्व करेंगे तो minus four divided by four जो कि माइनस वन के बराबर आ जाएगा। तो जब x हमारा, x का वैल्यू निकल गया, x is equal to minus one आ गया है यहाँ पर, तो ये क्या है, ये हमारा निकला है एक्सिस, किसका, सिमेट्री का, जो वर्टिकल लाइन है उसका हम लोगों को x निकल कर आया है। अब हम लोगों को ग्राफ अगर प्लॉट करना है, ठीक है, तो हम लोगों को क्या दिया हुआ है, फॉर ग्राफ, ग्राफ के लिए हम लोगों को कुछ पॉइंट्स को भी निकालना है। तो इसमें क्या है हमारा दिया हुआ, f x is equal to two x square plus four x plus four, ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ था। तो x की जगह पर अब माइनस वन को हम लोग पुट करेंगे, तो two into minus one square plus four into minus one plus four. अब ये क्या हो जाएगा, माइनस वन को अगर इंटू करेंगे माइनस वन से तो निगेटिव निगेटिव इंटू होके पॉजिटिव हो जाता है, तो ये क्या हो जाएगा टू इंटू वन प्लस, अगर माइनस को फोर से करें तो क्या हो जाएगा इसका वैल्यू माइनस फोर और इधर प्लस फोर हो जाएगा, तो हमारा वैल्यू आ जाएगा two minus four plus four, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारा एक जो पॉइंट आएगा वो होगा टू का। तो अगर ये हमारा टू आ रहा है तो हम लोग कह सकते हैं कि जब x, when x is equal to one आ रहा है तो हमारा एफ एक्स क्या आ रहा है, टू आ रहा है, सॉरी ये माइनस वन आता है, तो हमारा एक पॉइंट निकल कर आ जाता है जो कि है माइनस वन और टू। अब हम लोगों को क्या है कि y इंटरसेप्ट को भी निकालना होगा देखने के लिए कि क्या वैल्यू आता है। तो y इंटरसेप्ट को अगर निकालना है हमें, y इंटरसेप्ट, तो y इंटरसेप्ट जब होगा तो हम लोगों ने देखा है पहले कि वहां पर जो पॉइंट होगा वो y से ही गुजरेगा, मतलब ये हुआ कि x हमारा ज़ीरो होगा। तो हम लोग ये मान के चलें कि if x is equal to zero, समझ में आ रहा होगा कि x हम लोग ज़ीरो क्यों लेते हैं, क्योंकि ग्राफ में हम लोग जब देखते हैं कि पॉइंट वाई एक्सिस से गुजरता है, तो जब पॉइंट वाई एक्सिस पे है तो इसका मतलब कि x हमारा ज़ीरो होगा। तो इसी को फिर पुट अप हम लोग इक्वेशन में कर देंगे two x square plus four x plus four. अब x का वैल्यू हम लोग ज़ीरो माने हुए हैं, zero square plus four into zero plus four, तो ये हमारा हो जाएगा zero plus zero plus four is equal to four. तो इसका मतलब है कि y intercept जो होगा हमारा वो फोर होगा। तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा y intercept का, जब हमारा x zero है तो, तो x की जगह पर ज़ीरो लिखेंगे और y की जगह पर फोर आ जाएगा। अब ये दो पॉइंट से अगर हम चाहें तो हम लोग एक ग्राफ को प्लॉट कर सकते हैं। तो ग्राफ को आइए हम प्लॉट करते हैं ग्राफ में और देखते हैं कि क्या ये पाराबोला है और ऊपर की तरफ खुलता है या नहीं खुलता है। तो दो पॉइंट हम लोगों को मिला हुआ है, कौन-कौन सा पॉइंट है, माइनस वन और टू, और दूसरा पॉइंट है ज़ीरो और फोर। इसको हम लोगों को प्लॉट करना है। तो एक ग्राफ हम लोग बना लेते हैं। ये zero one two three four five, ये हमारा एक्स एक्सिस है और निगेटिव की तरफ भी ये हमारा एक्स एक्सिस है जिसको एक्स डैश से हम लोग डिनोट करते हैं। ये हमारा वाई एक्सिस है और नीचे जो निगेटिव का पार्ट होगा ये हमारा वाई डैश होता है। ठीक है, तो हम लोगों के पास है माइनस वन और टू। तो माइनस वन जो है ये एक्स को डिनोट कर रहा है और वाई को टू डिनोट कर रहा है। तो हम लोगों को माइनस वन किसमें देखना होगा, हम लोगों को माइनस वन देखना होगा इस लाइन में। ठीक है, एक्स एक्सिस पे देखना होगा। तो जब एक्स एक्सिस पे देखते हैं तो हम लोगों का माइनस वन ये है। ठीक है, और कहाँ पर वाई एक्सिस का टू आ रहा है, तो वाई का वन और टू कहाँ पर मिलेगा, इस पॉइंट पर मिलेगा, क्योंकि माइनस वन यहाँ से यहाँ जाएगा और टू यहाँ, तो इस पॉइंट पर मिल रहा है। और दूसरा वाई इंटरसेप्ट अगर हम लोग देख रहे हैं तो वाई इंटरसेप्ट हमारा ज़ीरो और फोर है, तो ये हमारा पॉइंट आ जाता है। अब अगर ज़ीरो और माइनस फोर को हम लोग प्लॉट करें तो ये इस पॉइंट पर आ जाएगा जो कि वाई इंटरसेप्ट पे होगा। और अगर इसके ग्राफ को हम लोग को प्लॉट करना है तो इस तरह से इसका होगा। तो हम लोग देख सकते हैं कि ये ओपन अपवर्ड्स हो रहा है, जो कि हम लोगों ने पहले भी देखा है कि ये ओपन अपवर्ड होगा। क्यों? क्योंकि ए हमारा जो है वो पॉजिटिव है। अब एक दूसरे सवाल को देखकर हम लोग कोशिश करते हैं उसके ग्राफ को प्लॉट करने का। सपोज मान लीजिए एक दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है कि if f x is equal to x square, तो इसका ग्राफ क्या होगा। तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, सपोज x एक तरफ लिख लेते हैं कि x का वैल्यू कुछ मान लेंगे, तो एफ एक्स क्या होगा। अगर X को हम लोग माइनस टू मान लें तो एक्स स्क्वायर क्या होगा, माइनस टू का स्क्वायर जो कि हो जाएगा फोर के बराबर। अगर सपोज ये माइनस वन इसको फिर ले लेते हैं तो माइनस वन स्क्वायर तो वन के बराबर हो जाएगा। फिर ज़ीरो अगर इसको लेते हैं तो ज़ीरो का स्क्वायर करेंगे ज़ीरो आ जाएगा। उसके बाद अगर वन हम लोग लेते हैं तो वन का square is equal to one, और अगर टू लेते हैं तो टू का square is equal to four आ जाएगा। तो अब अगर हम लोग देखें कि हम लोगों को यहाँ पर कौन-कौन सा पॉइंट मिल रहा है, तो पॉइंट हमारा माइनस टू और फोर का पॉइंट मिल रहा है, ठीक है, इसको लिख सकते हैं इस तरह माइनस टू और फोर। दूसरा हम लोगों को माइनस वन और वन, फिर हमको लोगों को मिल रहा है ज़ीरो और ज़ीरो, फिर नेक्स्ट है वन वन, और उसके बाद है टू और फोर। तो अगर हम लोग इसके ग्राफ को प्लॉट करें, ठीक है, इसके ग्राफ को हम लोग प्लॉट कर कर देखते हैं कि किस तरह का हमारे पास आता है। तो सबसे पहले हम लोग माइनस टू और फोर को करते हैं, तो माइनस टू एक्स एक्सिस पे देखना है, तो ये हमारा माइनस टू है, और फिर फोर देखना है तो फोर ये, ये दोनों जाकर मिलेगा इस पॉइंट पे, तो ये पॉइंट हमारा हो जाएगा माइनस टू और फोर का। दूसरा है माइनस वन और वन, तो माइनस वन और वन ये पॉइंट हो जाएगा हमारा माइनस वन और वन का। उसके बाद है ज़ीरो ज़ीरो, तो ये एक पॉइंट होगा हमारा। फिर वन और वन इस पॉइंट पर आ जाएगा हमारा, और फिर है टू और फोर, तो टू और फोर हमारा इस पॉइंट पर मिलेगा। तो अगर इस सारे पॉइंट्स को हम लोग मिलाएं तो हम लोग देख सकते हैं कि हमारा यू शेप का हमारे पास कर्व मिल रहा है जो कि ऊपर की तरफ खुल रहा है। ऊपर की तरफ खुल रहा है क्यों? क्योंकि ए हमारा जो होगा ये ए ग्रेटर देन ज़ीरो है, क्योंकि अगर एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो इसका मतलब वन है जो कि ज़ीरो से बड़ा है। तो यहाँ पर हमारा इस प्रकार का ग्राफ पाराबोला मिलता है। अब आगे हम लोग इसको स्टेप बाय स्टेप सवालों को सॉल्व करते हैं और फिर समझेंगे कि इस सवालों को किस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं। सपोज एक क्वेश्चन दिया हुआ है हमारा quadratic function f x is equal to a x square plus b x plus c.
का हमारा इक्वेशन का फॉर्म होता है। अब एग्जाम्पल में क्या है जिसमें हम लोग स्टेप वाइज समझेंगे। यहाँ पर हमारा इक्वेशन दिया हुआ है minus x square minus two x plus three, तो ये हमारा एफ एक्स है, ठीक है। ये तो हमारा जनरल फॉर्म है और ये हमारा जो आया है ये हमारा जनरल फॉर्म है और ये हमारा इक्वेशन है जिस पे हम लोगों को प्लॉट करना है ग्राफ को, प्लॉट the graph. तो प्लॉट करने के लिए ग्राफ को हम लोगों को कुछ पॉइंट्स होते हैं जिनको निकालना होता है और इसका हम लोग इस समझेंगे कि किस तरह से स्टेप बाय स्टेप हम लोग सॉल्यूशन लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों को स्टेप वन क्या होगा, हम लोगों को स्टेप वन सबसे पहले हम लोगों को क्या निकालना है, सबसे पहले हम लोगों को वाई इंटरसेप्ट निकालना है, ठीक है। और वाई इंटरसेप्ट निकालने के बारे में पहले हम लोग जान चुके हैं कि यहाँ पर x क्या होगा, x is equal to zero हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं कि अगर x is equal to zero है तो क्या वैल्यू आता है, तो माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, अगर माइनस एक्स स्क्वायर है तो minus two into zero plus three, तो इसका value zero minus zero plus three, तो इज इक्वल टू थ्री आ जाएगा। तो ये हमारा y intercept हो गया, तो सॉरी ये थ्री आ जाएगा। तो हम लोगों को जो पॉइंट मिलेगा वो क्या है, ज़ीरो और थ्री का पॉइंट है, किसमें, y intercept हमारा निकल गया है। अब जब y intercept निकला है तो हम लोगों को अब नेक्स्ट जो स्टेप है, नेक्स्ट स्टेप हम लोगों को है कि x intercept निकालना है, ठीक है। X intercept में क्या होगा कि f x is equal to zero हो जाएगा, यहाँ x zero नहीं होगा बल्कि f x is equal to zero होगा। तो f x is equal to zero का मतलब एफ एक्स जो भी इक्वल टू है minus x square minus two x plus three, ये बराबर हो जाएगा ज़ीरो के। तो अब इसको सॉल्व करना है। अब ये जो निगेटिव है इसको हम लोग पॉजिटिव में चेंज कर देते हैं सारे को, तो ये भी पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा और ये क्या होगा, ये निगेटिव में चेंज हो जाएगा, ये दोनों पॉजिटिव में चेंज हो जाएगा। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं x square plus two x minus three is equal to zero, ताकि हम लोगों को सॉल्व करने में आसानी हो। अब जब इस Quadratic Function को हम लोग आगे सॉल्व करेंगे तो इस प्लस टू एक्स को हम लोग लिख सकते हैं plus three x minus x, ठीक है, plus three x minus x, तो इसका भी वैल्यू क्या हो जाता है, टू एक्स के बराबर हो जाता है। तो minus three is equal to zero, फिर x square plus three x को प्लस थ्री एक्स, ठीक है, एक जगह लिखते हैं, और minus x minus three is equal to zero एक जगह। अब इन दोनों को, अब इस दोनों में क्या करेंगे हम लोग, एक्स को कॉमन ले लेते हैं। अब एक्स को कॉमन लेंगे तो यहाँ क्या बचेगा, इसमें इसमें केवल एक्स बचेगा और इसमें केवल थ्री बचता है। फिर इस इसको हमको इसके बराबर करना है तो क्या करेंगे, माइनस वन ले लेंगे कॉमन। तो माइनस वन जब इसमें कॉमन लेंगे तो इसमें हम लोगों को केवल x से मल्टीप्लाई करना होगा तो माइनस एक्स हो जाएगा और यहाँ plus three is equal to zero हो जाएगा। तो x minus one इसको और इसको हम लोग साथ में लिखते हैं और फिर ये दोनों साथ में लिखेंगे, x plus three is equal to zero. तो x minus one is equal to zero होगा या x plus three is equal to zero होगा। X is equal to जब माइनस को इधर ले जाएंगे तो प्लस वन हो जाएगा या x को इधर लेके जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस थ्री। तो x का वैल्यू क्या हो जाएगा, वन या माइनस थ्री। एक दूसरा पॉइंट जो है हम लोगों को ये निकल कर आया वन और माइनस थ्री का पॉइंट निकल कर आया। तो अभी तक में हम लोगों को दो मिल चुका है, एक y intercept ये मिला है और ये x intercept मिला है। अब हम लोगों को थर्ड पॉइंट जो है ये वर्टेक्स हम लोगों को स्टेप थ्री में निकालना है। स्टेप थ्री क्या है, वर्टेक्स। वर्टेक्स याद होगा जो हम लोगों ने देखा है कि ये मैक्सिमम या मिनिमम पॉइंट होता है। तो अब वर्टेक्स निकालने का क्या फॉर्मूला है कि x is equal to minus b by two a, ठीक है। उसके बाद हम लोग एफ एक्स में पुट करके देखेंगे क्या वैल्यू आता है। तो माइनस बी, अब हम लोगों का फॉर्मूला यहाँ, यहाँ पर जो इक्वेशन दिया हुआ है वो क्या है, हमारा इक्वेशन था f x is equal to minus x square minus two x plus three. तो यहाँ पर अगर ए की बात करें तो ए माइनस वन है, बी की अगर बात करें तो ये हमारा टू के बराबर है और सी की बात करें तो ये हमारा थ्री के बराबर है। तो यहाँ पर हम लोग minus b by two a करेंगे तो माइनस माइनस वन हो जाएगा, सॉरी माइनस बी है तो माइनस टू माइनस टू हो जाएगा, divided by two into a, two into a minus one हो जाएगा। तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और फिर two into minus one minus two, तो इसका वैल्यू जो होगा माइनस वन हो जाएगा, ये x का वैल्यू। तो x is equal to minus one आ गया। अब इसको हम लोग इस x is equal to minus one को इस इक्वेशन में पुट करेंगे तो f x is equal to minus x square minus two x plus three minus minus one square minus two into minus one plus three, ये हो जाएगा हमारा माइनस वन प्लस टू, ठीक है, minus two into minus one plus में चेंज हो जाएगा और प्लस थ्री, तो इसका टोटल वैल्यू आ जाएगा हम लोगों को फोर। तो वर्टेक्स अगर हम लोग देखें तो एक ये पॉइंट हो गया हमारा vertex is equal to minus one और ये हमारा फोर, तो ये हमारा वर्टेक्स आ जाएगा। अब हम लोगों को देखना है, अगर हम लोग जानते हैं कि हमारा पैराबोला ऊपर की तरफ खुलेगा या नीचे की तरफ खुलेगा, ये डिपेंड करता है किस पे कि ए हमारा ग्रेटर है या ए हमारा लेस है। तो यहाँ हम लोग क्या देख रहे हैं, ए माइनस वन है, तो ए लेस देन जीरो होता है तो कहाँ होता है, डाउनवर्ड खुलता है, ठीक है। तो इसका मतलब इसका जो पॉइंट होगा वो मिनिमम होगा। तो ये हमारा स्टेप थ्री था। अब हम लोगों को कुछ और पॉइंट निकाल लेते हैं स्टेप फोर में। स्टेप फोर में क्या करेंगे, कुछ और पॉइंट्स निकालते हैं जिससे कि हम लोगों को ग्राफ को प्लॉट करने में आसानी होगी। तो एक्स्ट्रा पॉइंट के लिए सपोज लेट कर लेते हैं कि x का वैल्यू माइनस टू है, तो माइनस टू है तो फिर एफ एक्स क्या होगा हमारा, f x is equal to minus x square की जगह पर हम लोग क्या करेंगे, माइनस टू का स्क्वायर कर देंगे, माइनस टू और फिर x की जगह माइनस टू लिख देंगे और प्लस थ्री, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर हो जाएगा, minus two into two plus four हो जाएगा, क्योंकि माइनस इंटू माइनस करेंगे तो प्लस हो जाएगा, और प्लस थ्री, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा और ये थ्री बचेगा। तो इसका मतलब जब x is equal to minus two है तो y पर हमारा थ्री होगा। तो एक दूसरा पॉइंट जो हम लोग को मिला है वो माइनस टू और थ्री का पॉइंट है। अब हम लोग स्टेप फाइव में क्या करेंगे, सारा जो हम लोगों को पॉइंट्स मिला है उसको एक साथ लिख देंगे, ठीक है। स्टेप फाइव में हम लोग सारा साथ में लिखेंगे। क्या क्या हम लोग निकाल लेते हैं, हम लोग y इंटरसेप्ट को निकाले हैं, फिर x इंटरसेप्ट को निकाले हैं, उसके बाद हम लोग वर्टेक्स निकाले हैं और एक्स्ट्रा पॉइंट को निकाले हैं। तो एक्स्ट्रा पॉइंट तो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो हम लोग लिख सकते हैं ये क्या है, माइनस टू और थ्री है। वर्टेक्स हमारा क्या आया है, वर्टेक्स हमारा आया है माइनस वन और फोर, माइनस वन और फोर। अब y इंटरसेप्ट हमारा है ज़ीरो और थ्री और x इंटरसेप्ट हमारा आया है वन और माइनस थ्री। तो अब इन चारों पॉइंट्स को हम लोग ग्राफ पर प्लॉट जब करेंगे तो फिर देखते हैं कि हम लोगों को क्या निकल कर आता है, ठीक है।
तो सबसे पहले हम लोग y intercept को प्लॉट करते हैं ज़ीरो और थ्री, तो ये पॉइंट हमारा ज़ीरो और थ्री का आ जाता है। उसके बाद x intercept पे अगर हम लोग जाएं तो वन और माइनस थ्री है, तो वन और माइनस थ्री का मतलब हुआ कि y inter x intercept है, तो x intercept पे y हमेशा ज़ीरो होता है और हम लोग को वैल्यू कौन कौन सा आया है, वन आया है और माइनस थ्री आया है, तो ये हमारा होगा वन और ज़ीरो और माइनस थ्री और ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ये हमारा जब ज़ीरो होता है y तो माइन तो वन और ज़ीरो, ये कौन सा पॉइंट होगा, ये पॉइंट हो जाएगा हमारा वन और ज़ीरो का, और माइनस थ्री ज़ीरो, तो ये पॉइंट हो जाएगा हमारा माइनस थ्री और ज़ीरो। नेक्स्ट है हमारा वर्टेक्स, वर्टेक्स यहाँ पर है माइनस वन और फोर, तो ये माइनस वन और हम अगर फोर देखें तो ये हमारा माइनस वन और फोर का पॉइंट आता है। और फिर है हमारा एक्स्ट्रा पॉइंट माइनस टू और थ्री, तो माइनस टू एक्स एक्सिस का और थ्री हमारा वाई एक्सिस का इस जगह पर आता है, तो माइनस टू और थ्री। अब इन सारे पॉइंट्स को हम लोग मिलाते हैं, इन सारे पॉइंट्स को हम लोग मिलाएंगे तो इस प्रकार का हम लोगों के पास ग्राफ आता है, ठीक है। ये थोड़ा इधर उधर हो रहा है, तो इस तरह से हम लोगों का ग्राफ होगा। तो हम लोग देख सकते हैं कि ये नीचे की तरफ खुल रहा है, क्यों? क्योंकि ए हमारा लेस देन ज़ीरो है। उम्मीद है ये ग्राफ और किस तरह से हम लोग स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते हैं ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग और एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं ताकि आसानी से सॉल्व करने में क्वेश्चंस आप लोगों को आसानी हो। सपोज एक क्वेश्चन दिया है कि f x is equal to x square minus two x minus one और इसका हम लोगों को प्लॉट करना है ग्राफ। तो इसमें हम लोग जानते हैं कि हम लोगों को पांच स्टेप लेना है। इसमें a क्या है, a is equal to one हो जाएगा क्योंकि वन यहाँ पर है जो कि दिया हुआ नहीं है। b हमारा माइनस टू हो जाएगा और c हमारा ये माइनस वन हो जाएगा। तो अब हम लोग सॉल्यूशन जब करेंगे तो सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे पहला स्टेप वन होगा हमारा y intercept को निकालना।
तो y intercept को निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, x को हम लोगों को ज़ीरो मानना पड़ता है। तो जब x हमारा ज़ीरो होगा तो एफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ज़ीरो स्क्वायर, अगर इस इक्वेशन में हम लोग पुट करें minus two into zero minus one, तो zero minus zero minus one, तो ये माइनस वन वैल्यू आ जाएगा। तो हम लोगों को यहाँ पर जो पॉइंट मिलेगा वाई इंटरसेप्ट का वो होगा ज़ीरो और माइनस वन। अब हम लोगों को नेक्स्ट है एक्स इंटरसेप्ट निकालना है। स्टेप टू है हमारा एक्स इंटरसेप्ट। तो एक्स इंटरसेप्ट हम लोगों ने Quadratic Function में पढ़ा है कि हम लोग जो एक्स अगर निकालते हैं तो उसका एक जनरल फॉर्मूला भी होता है हमारे पास। वो क्या होता है, minus b plus minus root under root under हमारा b square minus four A C divided by two A होता है। तो ए बी सी हम लोगों को यहाँ पर पहले से मिला हुआ है क्या है, तो माइनस बी की जगह पर हम लोग लिख सकते हैं माइनस माइनस टू लिख सकते हैं, plus minus b square minus two square minus four into one into minus one, ये हमारा रूट अंडर आ जाएगा, और divided by two into A, तो टू इंटू वन हो जाएगा। अगर इसको फर्दर हम लोग सॉल्व कर रहे हैं तो माइनस माइनस हमारा प्लस में बदल जाता है, तो इसको लिख सकते हैं टू प्लस माइनस, ये माइनस टू का स्क्वायर जब करेंगे तो हमारा फोर आ जाएगा और minus four into minus four plus four हो जाएगा, ठीक है, divided by two into one is equal to two. फिर टू प्लस माइनस हमारा root under eight divided by two. अब हम लोग रूट अंडर एट को टू इंटू रूट टू भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर थ्री मल्टीप्लाई, तीन बार मल्टीप्लाई होता है। कैसे, two into two into two हमारा एट के बराबर होता है, तो इसको, इस दोनों को हम लोग रूट के बाहर भी निकाल सकते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं two plus minus two root under two divided by two. अब इसी में हम लोग क्या करेंगे, इस दोनों को कॉमन ले लेते हैं, तो क्या होगा, टू इसकी जगह वन आ जाएगा, one plus minus root two divided by two, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो one plus minus root under two, तो दो वैल्यू हमारा आ जाएगा, एक होगा वन प्लस रूट टू ज़ीरो और दूसरा हमारा आ जाएगा one minus root two zero. ये हमारा x का इंटरसेप्ट आ जाएगा, ये दो पॉइंट हम लोगों को मिल जाएगा। अब नेक्स्ट हमारा स्टेप थ्री क्या है कि हम लोग वर्टेक्स निकालते हैं। वर्टेक्स जो कि मिनिमम या मैक्सिमम पॉइंट होगा। तो हम लोग देख के ही बता सकते हैं ए का वैल्यू कि मिनिमम होगा कि मैक्सिमम होगा। हम लोग यहाँ पर फॉर्मूला क्या है हमारा, पॉजिटिव में ए ग्रेटर देन ज़ीरो है, तो यहाँ पर मैक्सिमम होगा। मैक्सिमम क्यों होगा? क्योंकि पॉइंट जो है ऊपर की तरफ खुलेगा पाराबोला, अपवर्ड ओपनिंग होगा पाराबोला का। ये सारा कुछ ध्यान में रखिएगा। तो वर्टेक्स का फॉर्मूला क्या था, minus b by two a था। तो माइनस बी, बी हमारा कितना है, बी हमारा है माइनस टू, तो माइनस माइनस टू और टू ए हमारा वन के बराबर है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, two divided by two is equal to one. तो वर्टेक्स हमारा एक पॉइंट जो है वो वन मिल गया। तो अब y is equal to क्या होगा, y is equal to x square minus two x minus one. अब इस पर हम लोग वन का वैल्यू लिख देते हैं x पे, तो one square minus two into one minus one, फिर ये हो जाएगा one minus two minus two is equal to हमारा हो जाएगा माइनस वन, तो ये हमारा वन वन कैंसिल आउट हो जाएगा माइनस टू, तो x हमारा वन है और y हमारा माइनस टू, तो एक हमारा पॉइंट मिल गया वन और माइनस टू का। अब हम लोगों को और पॉइंट्स चाहिए ताकि हम लोगों को ग्राफ को प्लॉट करने में आसानी हो, तो हम लोग लिख सकते हैं फॉर मोर पॉइंट्स। तो यहाँ पर x का हम लोग कोई वैल्यू एक रैंडम वैल्यू मान लेते हैं, सपोज करते हैं कि let x is equal to two, तो एफ एक्स क्या हो जाएगा, एफ एक्स अगर हमारा है x square minus two x minus one, तो x की जगह पर टू को पुट कर देंगे, two square minus two into two minus one, four minus four minus one, तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो एक जो वैल्यू हमारा मोर पॉइंट्स में आया टू और माइनस वन का।
और फिर मान लेते हैं अगर x is equal to minus two है, let x is equal to minus two, तो f x is equal to minus two square minus two into minus two minus one, four negative into negative plus four minus one is equal to seven हो जाएगा। तो ये हमारा आ जाएगा माइनस टू एंड सेवन। तो अब हमारे पास स्टेप फाइव क्या है, स्टेप फाइव में हम लोग सारे पॉइंट्स को लिख देते हैं कि कौन-कौन सा हम लोगों को पॉइंट्स मिला है। Y intercept, x intercept, vertex और मोर पॉइंट्स। तो मोर पॉइंट्स में तो हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर हमारा है टू माइनस वन और माइनस टू सेवन। वर्टेक्स हमारे पास है वन माइनस टू, फिर हमारा जो वाई इंटरसेप्ट है वो ज़ीरो माइनस वन और एक्स इंटरसेप्ट है हमारा one plus root under two zero, one plus root under two zero और one minus root under two zero. अब ये जो one plus root under two है और one minus root under two है, इसे प्लॉट करना आसान नहीं है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर मोर पॉइंट्स में एक पॉइंट ज़्यादा ले लिया है, जिससे कि हम लोगों को कर्व का एक्चुअल पॉइंट निकल कर आ जाए। लेकिन अगर हम लोग इसको आगे सॉल्व करते हैं तो रूट अंडर टू के वैल्यू को हम लोग डेसिमल में निकाल सकते हैं और one plus one point four one करेंगे तो इसको हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं two point four one zero और one minus one point four one तो minus zero point four one zero. तो ये दो पॉइंट हमारा निकल कर आता है। अब इसके लिए हम लोग ग्राफ को प्लॉट करते हैं। तो हम लोग को प्लॉट करना है वाई इंटरसेप्ट ज़ीरो और माइनस वन, ज़ीरो और माइनस वन, तो ये हमारा एक पॉइंट हो गया ज़ीरो माइनस वन। फिर हमारा y अगर x intercept को देखें तो टू पॉइंट फोर वन और ज़ीरो, तो टू से थोड़ा सा हमारा ज़्यादा होगा टू पॉइंट फोर वन और ज़ीरो, ये हमारा हो जाएगा टू पॉइंट फोर वन और ज़ीरो। फिर minus zero point four one और ज़ीरो, तो इस जगह पर हो जाएगा हमारा जो आधे से थोड़ा सा कम हो minus zero point four one और ज़ीरो।
और पॉइंट्स में वर्टेक्स में जाए तो वन और माइनस टू होगा, तो वन और माइनस टू ये हमारा पॉइंट हो जाएगा वन और माइनस टू का। फिर है हमारा मोर पॉइंट्स में टू और माइनस वन, तो टू हमारा ये है और माइनस वन इस पॉइंट पर आ जाएगा, टू माइनस वन और फिर माइनस टू और सेवन, तो माइनस टू यहाँ है और सेवन, तो ये हो जाएगा माइनस टू और सेवन। तो ये पॉइंट्स हमारा मिलता है। अब ये पॉइंट्स को अगर हम लोग मिलाएं, अगर सारे पॉइंट्स को हम लोग मिलाते हैं तो इस तरह का हम लोगों को शेप निकल कर आता है जो कि ऊपर की तरफ खुलता है। ऊपर की तरफ खुलता है, इसका मतलब है कि ए ग्रेटर देन ज़ीरो होगा। तो हम लोग अगर इक्वेशन में देखें तो यहाँ पर वन है, इसका मतलब ए जो है ग्रेटर देन ज़ीरो है, इसीलिए जो पैराबोला होगा वो ऊपर की तरफ ओपन होगा। उम्मीद है इस तरह के अगर आपको कोई सवाल आते हैं Quadratic Function में तो वो आप लोग सॉल्व कर पाइएगा। एक और एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं इस Quadratic Function में कि सपोज आप लोगों को एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन है कि डिटरमाइन मैक्सिमम और मिनिमम, ठीक है। मैक्सिमम और मिनिमम की बात हो रही है, मतलब किसकी बात हो रही है, वर्टेक्स की बात हो रही है। मैक्सिमम और मिनिमम, और इक्वेशन दिया हुआ है y is equal to minus four x square plus twenty four x minus thirty five. अब आप लोग जानते हैं कि ये माइनस फोर जो है ए के डिनोट कर रहा है, ये ट्वेंटी फोर बी को डिनोट कर रहा है और माइनस थर्टी फाइव सी को डिनोट करता है। और हम लोग पहले ही देख चुके हैं कि ए अगर ग्रेटर देन ज़ीरो होगा तो ये मैक्सिमम को शो करेगा, ठीक है, और ए अगर लेस देन ज़ीरो होगा तो ये मिनिमम को शो करेगा। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ए जो है हमारा is equal to minus four है, जो कि ज़ीरो से कम है। तो हम लोग कह सकते हैं कि वर्टेक्स जो होगा, ये जो पैराबोला होगा वो पैराबोला डाउनवर्ड्स खुलेगा। तो हम लोग लिख सकते हैं कि पैराबोला जो शेप होता है, पैराबोला will open downward, ठीक है। ये तो हम लोगों को पैराबोला का शेप मिल गया। अब हम लोगों को वर्टेक्स का वैल्यू निकालना है कि वर्टेक्स का क्या वैल्यू होगा। तो वर्टेक्स निकालने का अगर है तो हम लोगों ने पहले भी वर्टेक्स निकाला है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसका फॉर्मूला है x minus b by two a. तो माइनस बी हमारा क्या हो गया, minus twenty four, minus twenty four divided by two into a. A हमारा कितना है, माइनस फोर है, तो टू इंटू माइनस फोर, तो ये हो जाएगा हमारा minus twenty four divided by minus eight, minus minus cancel out हो जाएगा, एट इंटू थ्री तो थ्री हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पर x जो है हमारा इज इक्वल टू थ्री आ गया है।
अब y निकालने के लिए x का वैल्यू हम लोग पुट करेंगे, तो x f x is equal to हमारा है minus four x square plus twenty four x minus thirty five. तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर की जगह पर three plus twenty four into three minus thirty five, three इसलिए पुट कर रहे हैं क्योंकि x का वैल्यू हम लोगों को यहाँ थ्री मिला है। तो minus four into nine plus twenty four into three अगर हम लोग करें तो इसका वैल्यू आ जाएगा seventy two minus thirty five. अब minus four into nine minus thirty six plus seventy two minus thirty five, ये हो जाएगा हमारा minus seventy one plus seventy two is equal to one. तो हमारा जो वैल्यू आएगा y का वो वन आएगा। तो हम लोग कह सकते हैं थ्री और वन जो हमारा वैल्यू है वो होगा। और यहाँ पर हम लोगों को मिनिमम वैल्यू निकल, मैक्सिमम वैल्यू जो होगा यहाँ पर वो हमारा x is equal to three होगा जब y is equal to one है। इसी तरह से एक और सवाल हम लोग देख लेते हैं। सवाल है कि मैक्सिमम या मिनिमम निकालना है, मैक्सिमम या मिनिमम ये कब निकालना है, जब y is equal to four x square minus thirty two x plus sixty two अगर हम लोगों को इक्वेशन दिया हुआ है। तो यहाँ पर वर्टेक्स क्या होगा। अब वर्टेक्स में एक चीज़ ध्यान देना है कि जब भी पाराबोला ऊपर की तरफ खुलेगा, ठीक है, तो वैल्यू जो है वो मिनिमम होगा, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पर अगर हम लोगों का निगेटिव आ रहा है, ये ए हमारा निगेटिव है, तो ये हमारा जो वैल्यू निकल कर आएगा थ्री और वन, ये हमारा मैक्सिमम वैल्यू है, ठीक है। तो जब भी हमारा ए, ए अगर एक कंसेप्ट को ध्यान में रखिएगा कि ए अगर पॉजिटिव है तो यहाँ पर क्या होगा, पाराबोला will open upward, ये ऊपर की तरफ खुलेगा, लेकिन जो वैल्यू होगा वो हमारा क्या होगा, मिनिमम होगा, ठीक है, मिनिमम होगा। वही जब ए लेस देन जीरो होगा तो पाराबोला डाउनवर्ड की ओर खुलेगा, will open downwards, और वैल्यू जो होगा उसका मैक्सिमम होगा। तो हम लोग देख सकते हैं कि ये अगर पॉजिटिव है तो यहाँ पर वर्टेक्स का वैल्यू क्या आएगा, ये मैक्सिमम वैल्यू आएगा। उसी तरह यहाँ पर वर्टेक्स अगर ए माइनस फोर है, ए अगर माइनस फोर है तो यहाँ पर कौन सा वैल्यू आएगा, मिनिमम वैल्यू आएगा।
ठीक है, इसे याद रखिएगा। अब अगर हम लोग वर्टेक्स निकालते हैं तो वर्टेक्स निकालने के लिए x का क्या वैल्यू होगा, x ये x is equal to minus b by two a है, तो माइनस बी मतलब माइनस माइनस थर्टी टू और टू इंटू ए, तो टू इंटू फोर, तो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, thirty two divided four into two eight, eight four से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x हमारा फोर है। तो एफ एक्स हम लोग y क्या होगा, इस इक्वेशन को लिखेंगे और इक्वेशन पुट कर देंगे x के वैल्यू को, four x square minus thirty two x plus sixty two. तो x के वैल्यू को अगर पुट करें तो फोर इंटू फोर का square minus thirty two into four plus sixty two, तो फोर स्क्वायर का एक सिक्सटीन हो जाएगा, sixteen into four sixty four minus thirty two into four one twenty eight plus sixty two, तो sixty four plus six twenty one twenty six minus one twenty eight is equal to minus two. तो x हमारा फोर है जब, तो y हमारा माइनस टू है, ठीक है, फोर और माइनस टू, तो वर्टेक्स हमारा क्या हो जाएगा, फोर एंड माइनस टू। तो ये हमारा जो है मिनिमम वैल्यू है, मिनिमम वैल्यू। उम्मीद है कि आज के इस सवाल को आप लोग सॉल्व कर पाइएगा आगे इस प्रकार के अगर कोई सवाल आते हैं तो, और ग्राफ भी प्लॉट करने में आसानी होगी। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पॉलिनोमियल फंक्शन को देखेंगे। Thank you.